बॉलिवूट की चर्चेत परिवार दियोल परिवार से हाल ही में बेहत बड़ी खुश खबरी आ चुकी है जी हाँ बॉलिवूट की ही में धर्मेंद्र ने बेहत बड़ी खुश खबरी दे दी है अपने फैंस को बताएंगे आपको हमारी इस रिपोर्ट के जरिए हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू आर चनल नेक्स्ट नाइन न्यूस एम येर होस्ट और दोस्त प्रांशिराठोर वल दोस्तों बता दे आप सभी को कि धर्मेंद्र जिन्होंने अपनी शांदार एक्टिंग के जरिए हमेशा ही आप सभी को दिवाना किया है 85 years के हो चुके हैं धर्मेंदर लेकिन आज भी अपने शांदार एक्टिंग के जरीए फैंस को दीवाना करते हुए नसर आते हैं जहां एक ओर इंडस्ट्री में धर्मेंदर एक सुपरस्टार ही मैन के नाम से जाने साते हैं वहीं दूसरी ही तरफ देखा जाए तो धर्मेंदर के दोनों ही बेटे सानी देओल और बॉबी देओल ने इंडस्ट्री में अपनी बेहत अलग और खास पहचान बना रखी है ऐसे में देखा जाए तो ये प्यारी सी जोड़ी यानि की पिता और दोनों बेटों की प्यारी सी जोड़ी कई बार फिल्मों में एक साथ नज़र आई है कई बार एक दूसरे के साथ स्क्रीन शेयर करते हुए नज़र आए हैं धर्मेंदर और उनके दोनों ही बेटे ऐसे में बता दे आप सभी को कि एक बार फिर से धर्मेंदर और स्तनी दियोल आप सभी को गुड़ नियोज देने जा रहे हैं आईए जानेंगे हमारी इस रिपोर्ट के जरिये बॉलिवूट के चर्चे दियोल परिवार से हाल ही में एक बीहत बड़ी खुश खबरी आचुकी है यह गुड़ नियोज दी है ही में धर्मेंदर ने अपनी दोनों बेटों स्तनी दियोल और बॉबी दियोल के स्ताथ मिलकर दरसल बता दे आपको कि धर्मेंदर बॉबी दियोल और स्तनी दियोल की फिल्म अपने की सीक्वल का फ्रांस बेसबरी से इंतसार करती हुए नजर आ रही है बीते कुछ महीनों पहले ही एनाउंस्मेंट की गई थी फिल्म अपने की सीक्वल को लेकर इस फिल्म में धरमेंद्र अपने दोनों बेटों के साथ नजर आएंगे वहीं दूसरी ही तरफ देखा जाए तो स्तनी देओल के बेटे करन देओल एहम किरदार में देखे जाएंग फिल्म अपने टू में ऐसे में देखा जाए तो फैंस इंतजार कर रहे हैं कि आखिरकार इस फिल्म की शूटिंग कब शुरू होगी और कभ ये फिल्म रिलीस की जाएगी वैल दोस्तों बता दे आपको की हाल ही में अपकमिंग फिल्म अपने टू को लेकर एक और एनाउं में मेकर्स ने इस फिल्म की शूटिंग के बारे में बता दिया है जानकरी के लिए आपको बता दें कि हाल ही में निर्देशक अनिल शर्मा ने इस फिल्म को लेकर बताया है कि इस फिल्म की शूटिंग जल्द ही शुरू कर दी जाएगी निर्देशक ने कहा है कि फिल्म को अब आगे बढ़ा दिया गया है हम मार्ज साल 2022 तक शूटिंग शुरू कर देंगे और इसके लिए वास्तम में काफी ज़्यादा एकस्टाइटेड है इतना ही नहीं निर्माता दीपक मुकुट ने शेयर किया है कि पॉसिवल है कि लंदन में फिल्म की शूटिंग करेंगे दीपक ने बताया है कि फिल्म की शूटिंग पूरे लंदन में होनी है और अब दुनिया भर में चीज़ें खुलना शुरू हो गई है अनिल शर्मा और म भावित करने वाला एक अन्यकारक फिल्म के लिए करन की तैयारी थी दरसल जिसे उसके प्रशिच छड के लिए शामिल किया गया था वह भारत के लिए उडान भड़ने में अस्तमर्थ रहे हैं इस तरह से देखा जाए तो अपने टू की शूटिंग को लेकर ये गुड आप सभी ने देखा जाना हमारे इस रिपोर्ट के जरीए कि एक बार फिर से धर्मेंद्र, स्तनी दियौल, बॉवी दियौल और धर्मेंद्र के बड़े पोते अक्टर करन दियौल एक साथ स्क्रीन पर नज़र आने वाले हैं और फिल्म अपने टू के जरीए आप सभी को एंटरेटीन करने के लिए तैयार हो चुके हैं ऐसे में देखा जाए तो पूरे दियौल परिवार के लिए ये वाकई में बेहत बड़ी खुश खबरी है हमारे इस रिपोर्ट में इतना ही तब तक के लिए आप देखते रहिए नेक्स्ट नाइन न्यूज